आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
14 September हिंदी दिवस है आज। Aaj Tak Radio पर आप सुन रहे हैं दिन भर। संसद का मॉनसून सत्र शुरू होते ही मालूम हो गया कि देश के लिए इस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा क्या है। 25 सांसदों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। ये बात डराने वाली है, खासतौर से तब जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी देश में शुरू होने जा रहे हैं। इस पर बात करेंगे। दूसरी खबर बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत से जुड़ी। उन्होंने मुंबई को अलविदा कह दिया है, ये कहते हुए कि मेरी बात सही साबित हुई कि ये जगह पीओके में बदल चुकी है। Himachal Pradesh वो अब जा रही हैं जहां की वो रहने वाली हैं। क्या उनके राजनीतिक प्लान्स हो सकते हैं, सेंटिमेंट क्या है हिमाचल में इस पूरी घटना को लेकर के, ये समझेंगे। और आखिरी खबर सब्जियों के दामों पर। आलू, प्याज और टमाटर के दाम 30 से 50 फीसदी तक बढ़ गए हैं। थोक मंडी पहुंचे हमारे रिपोर्टर, उनसे जानेंगे हालात और ये भी कि ये स्थिति कब तक रह सकती है। लेकिन पहले हेडलाइंस।
देश में कोरोना की स्थिति को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज लोकसभा में जानकारी दी। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि भारत में कोरोना के संक्रमण की दर अन्य देशों के मुकाबले कम है। कोरोना काल में संसद का मॉनसून सत्र आज से शुरू हुआ। अब तक देश के 24 सांसदों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। इसमें राज्यसभा के 6 सांसद शामिल हैं। भारत में पिछले 24 घंटों में चौरानवे हजार से ज्यादा नए केसेस सामने आए। पिछले 24 घंटों में भारत में 1000 से ज्यादा लोगों ने जान दे दी है। मोदी सरकार ने संसद को जानकारी दी है कि पिछले 3 साल में भारत में चीन का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश लगातार घटा है। सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक साल 2017-18 में भारत में करीब 35 करोड़ डॉलर का चीनी एफडीआई 2019-20 में घटकर 16.7 करोड़ डॉलर का रह गया। कोरोना संकट के बीच शुरू हुए मॉनसून सत्र के पहले ही दिन एनडीए राज्यसभा में अपनी ताकत दिखाने में कामयाब रही। जनता दल यूनाइटेड के नेता हरिवंश सिंह फिर से राज्यसभा के उपसभापति चुन लिए गए हैं। चीन की एक टेक कंपनी द्वारा दुनिया भर के लोगों का डेटा जुटाने का मामला सामने आया है। जेंजुआ डेटा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दुनिया भर के देशों से मिलिट्री और खुफिया जानकारी जुटा रही थी। इसमें भारत के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति समेत कई दिग्गजों का डेटा शामिल है। बीते महीने अगस्त में थोक महंगाई दर बढ़कर शून्य दशमलव एक छह फीसदी हो गई है। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार थोक मूल्य सूचकांक आधारित महंगाई दर शून्य दशमलव एक छह फीसदी दर्ज की गई है, जो कि इससे पूर्व महीने में शून्य के नीचे थी। दिल्ली विधानसभा सत्र में सदन की कार्यवाही के दौरान रिठाला से आप विधायक महेंद्र गोयल ने अचानक स्पीकर को अपना इस्तीफा देने की पेशकश की। महेंद्र गोयल ने सदन को बताया कि उनके खिलाफ मास्क नहीं लगाने की वजह से एफआईआर हुई है।
Aaj Tak Radio पर यह दिन भर और मैं हूं कुलदीप मिश्र। दिल्ली में संसद का मॉनसून सत्र आज से शुरू हुआ और उससे पहले सांसदों की कोरोना टेस्टिंग की गई, जिसमें 25 सांसदों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अब संसद में बहुत एहतियात बरते गए हैं, फ्रिस्किंग नहीं की गई इस बार, दूर से सुरक्षा जांच की गई, ग्लास शील्ड लगाई गई है हर सीट के साथ। लेकिन क्या ही कर सकते हैं अगर कोई पहले से ही कोरोना से संक्रमित हो चुका हो तो। अब इस खबर को इस तरह देखिए कि सांसदों के साथ ये सुविधा थी कि उन्हें सदन में बैठाने से पहले उनका टेस्ट कराया गया। अच्छी बात है, समझदारी की बात है। लेकिन अब आप सोचिए कि दिल्ली में मेट्रो पूरी तरह शुरू हो चुकी है, चेन्नई में पब्लिक ट्रांसपोर्ट चल ही रहा है, इनमें चलने वाले लोग रोज़ अपना टेस्ट नहीं कराते, संभव नहीं है। आज की घटना से ये भी मालूम होता है कि यहाँ से भारत के लिए असल चैलेंज शुरू हो रहा है। जब सब कुछ दोबारा अनलॉक होने जा रहा है, जीडीपी गड्ढे में है, इसलिए काम धंधों में तेज़ी लाना भी ज़रूरी है, और वो करते हैं तो कोरोना इन्फेक्शन का ख़तरा बढ़ता है। अभी दिवाली बची हुई है, अभी नवंबर दिसंबर में शादी का सीज़न बचा हुआ है, तो इस बीमारी को हल्के में ना लें। निजी तौर पर आप इतना ही कर सकते हैं। मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन एक्सपर्ट्स का इंटरव्यू करते करते इतना तो जान ही गया हूँ कि सावधानी ही बचाव का एकमात्र रास्ता है। तो संसद पर लौटते हैं। संसद पर आज सबकी नज़रें थीं। नितिन ठाकुर हमारे Aaj Tak Radio के साथी हैं, वो भी दिन भर संसद की दोनों सदनों की कार्यवाही पर नज़र रखे हुए थे। मैंने उनसे बात की और पहले यही पूछा कि कौन से सांसद हैं जो संक्रमित हुए हैं और इस घटना को लेकर चर्चाएं किस तरह की हो रही हैं।
देखिए कुलदीप, अब से पहले चर्चाएं थीं कि कौन से बिल पेश होंगे आज, विपक्ष किन मुद्दों पर सरकार को घेरेगा, जैसे जीएसटी, एलएसी वगैरह। लेकिन अब अचानक चर्चाओं का जो रुख है वो कोरोना की तरफ मुड़ गया है। ये छोटी बात नहीं है कुलदीप कि 25 सांसद कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। उनमें से कुछ के नाम सामने आ भी गए हैं, जैसे मीनाक्षी लेखी, अनंत कुमार हेगड़े, सत्यपाल सिंह। अब देखिए, एक अजीबोगरीब वाकया भी हुआ है। बीजेपी के नेता हैं हनुमान बेनीवाल। उन्होंने अपने ट्विटर पर एक रिपोर्ट कोरोना की अपलोड की है। जो अपलोड की है वो एसएमएस अस्पताल जयपुर की है। उन्होंने वहां भी टेस्ट कराया था, वो कोरोना पॉजिटिव नहीं पाए गए थे, नेगेटिव थे। लेकिन अब वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जब दिल्ली आए। तो उन्होंने लिखा है कि मैंने लोकसभा परिसर में कोविड नाइन्टीन की जांच करवाई जो पॉजिटिव आई। उसके बाद जयपुर स्थित एसएमएस मेडिकल में जांच करवाई जो नेगेटिव आई। दोनों रिपोर्ट आपके साथ साझा कर रहा हूं, आखिर किस रिपोर्ट को सही माना जाए। अच्छा हुआ यह है कि 11 एमपी हैं बीजेपी के कुलदीप जिनको कोरोना है, और वाईएसआर कांग्रेस के 2 हैं। Shiv sena, डीएमके, आरएलपी इनके एक-एक सांसद हैं जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। सुखबीर सिंह जौनपुरिया का नाम है इसमें, सुकांता मजुमदार का नाम है और प्रताप राव जाधव हैं, जनार्दन सिंह सिग्रीवाल हैं, विद्युत बरन महतो हैं, परवेश साहिब सिंह हैं, रामशंकर कठेरिया हैं। तो ये सभी हैं जिनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। और अब देखिए कि कल ही की बात है कि गृह मंत्री अमित शाह को भी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पोस्ट कोविड ट्रीटमेंट उनका चल रहा है, सांस लेने में अचानक तकलीफ महसूस हुई, कल उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा। तो ऐसे में कुलदीप, असल में चिंता का विषय ये है कि संसद सत्र होना था, हो रहा है, भले ही छोटा है, लेकिन हालात देखिए कितने खराब हैं। 542 सदस्य हैं लोकसभा में और उनकी व्यवस्था करनी मुश्किल हो रही है, कोरोना पॉजिटिव केस आ रहे हैं। तो सोचिए कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुलने लगे हैं, मेट्रो ट्रेन चलने लगी हैं, जिम, होटल ये सभी खुल रहे हैं, नवंबर में शादियां होनी हैं तो बैंकेट हॉल खुलेंगे। तो चिंता बढ़ाने वाली खबर है कुलदीप कि अचानक पहले ही दिन 25 सांसद कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं और उन्हें तो चलिए फिर भी वीवीआईपी ट्रीटमेंट मिल जाएगा, लेकिन ये जो बातें मैंने आपको बताई कि किस तरह से अनलॉक हो रहा है, जब अनलॉक होगा तो कितनी बड़ी तादाद बढ़ सकती है और फिर कैसे इन लोगों का इलाज होगा, ये तो वाकई चिंता करने वाली बात तो है कुलदीप।
नितिन, इससे हटकर राज्यसभा और लोकसभा में आज मॉनसून सत्र का पहला दिन कैसा रहा? क्या-क्या बड़े इवेंट्स, बड़ी घटनाएं सदन की कार्यवाही के भीतर हुई?
हाँ कुलदीप, 18 दिन का Monsoon session है, ये शुरू हो चुका है आज। पीएम मोदी ने सभी सांसदों को बधाई दी कि उन्होंने कोरोना के डर के ऊपर अपने काम को चुना है। लोकसभा में बेंचों पर प्लास्टिक शील्ड लगाई गई थी, सुबह सुबह हमने देखा, अलग तरह का नज़ारा था, कभी देखने को नहीं मिला। और ये शील्ड इस काम में आ रही थी कि कोई भी सांसद दूसरे के संपर्क में सीधे ना आ सके, कोई कोरोना संक्रमित है तो दूसरा ना हो जाए। और कुलदीप, सुबह प्रधानमंत्री एलएसी की स्थिति पर भी बोले हैं, जिसके बाद कांग्रेस ने लोकसभा में एडजॉर्नमेंट मोशन पेश किया और एक घंटे के लिए सदन स्थगित हो गया था। फिर करीब साढ़े नौ बजे एक बार फिर नीट परीक्षार्थियों की खुदकुशी का मामला गरमाया। डीएमके सीपीएम ने इसे उठाया, उन्होंने भी एडजर्नमेंट मोशन पेश किया और जैसी संभावना थी कि कांग्रेस चीन का मसला उठाएगी, उठाया। कपिल सिब्बल इस पर बोले। फिर गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने प्रश्नकाल के बारे में आश्वासन दिया कि सभी दलों से सलाह मशविरा किया जाएगा, क्योंकि इससे पहले प्रश्नकाल को लेकर बड़ी गहमा-गहमी थी और ओवैसी इस पर काफी सख्त तेवर के साथ खड़े हुए थे। तो राजनाथ सिंह ने यह भी कहा है कि देखिए कि ये सत्र जो है असाधारण हालात में बुलाया जा रहा है, तो सभी को सहयोग करना चाहिए। अच्छा, दूसरा एक मुद्दा ये भी था कुलदीप, ड्रग्स वाला, उस पर भी कहा जा रहा था कि उठ सकता है। पिछले दिनों सुशांत सिंह राजपूत केस के बाद जिस तरह से बॉलीवुड में ड्रग्स को लेकर एक चर्चा चली, तो ये माना जा रहा था कि ये बात उठ सकती है। रवि किशन ने उठाई, बीजेपी सांसद हैं। उनके बाद एनसीपी की सुप्रिया सुले ने बेरोजगारी का मुद्दा भी उठाया। इस दौरान एआईएमआईएम के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने मांग रखी कि भाई प्रश्नकाल को स्थगित करना गलत है, ये संसदीय प्रणाली के लिए खतरा है।
और उन्होंने डिवीजन की मांग की। ओवैसी ने कहा कि प्रश्नकाल और प्राइवेट मेंबर बिल का स्थगन गलत है, मगर अब जब उन्होंने डिवीजन की मांग रखी तो स्पीकर ओम बिरला ने वो ठुकरा दी। साढ़े ग्यारह बजे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने देश को कोरोना की स्थिति से वाकिफ कराया। करीब डेढ़ बजे जाकर लोकसभा को कल तक के लिए स्थगित कर दिया गया। फिर तीन बजकर दस मिनट पर राज्यसभा की कार्रवाई शुरू हुई। कुलदीप, अलग अलग टाइम पर सांसदों को बुलाना था कोरोना के चलते, तो जब राज्यसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो सबसे पहले नए सांसदों की शपथ हुई। तीन बजकर तिरालीस मिनट पर एक घंटे के लिए सदन को स्थगित कर दिया गया और इस दौरान सांसदों के कोरोना पॉजिटिव होने की चर्चा चलती रही। पांच बजकर बीस मिनट पर जेडीयू सांसद हरिवंश सिंह को राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन चुन लिया गया। जेपी नड्डा ने उनके नाम का प्रस्ताव रखा, समर्थन थावरचंद गहलोत ने किया। हरिवंश ये जिम्मेदारी दूसरी बार संभालेंगे कुलदीप। विपक्ष ने भी डिप्टी चेयरमैन को बधाई दी है। प्रधानमंत्री मोदी ने भी उनकी काफी तारीफ की और कहा कि हरिवंश जी पर जेपी का असर है और ये सम्मान उन्होंने अर्जित किया है। और हरिवंश सिंह के खिलाफ आरजेडी के मनोज झा खड़े थे, वो चुनाव हार गए, विपक्ष के उम्मीदवार थे। तो इस तरह से राज्यसभा की कार्यवाही में आज ये कुछ हुआ।
ये थे Aaj Tak Radio के हमारे साथी नितिन ठाकुर।
Aaj Tak Radio, आज तक डॉट इन स्लैश रेडियो ये हमारा पता है, लेकिन हम आपके पसंदीदा ऑडियो प्लेटफॉर्म्स पर भी हैं। Google podcast, Apple podcast, Spotify, Jio Saavn जैसे ठिकानों पर भी आप हमें सुन सकते हैं। और अगर यूट्यूब आपकी पसंदीदा जगह है तो वहां पर भी हमें सब्सक्राइब कीजिए। Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहां।
ये कहना ज़रा मुश्किल है कि कंगना रनौत बनाम maharashtra सरकार का चैप्टर लंबा खिंच गया है या अब जाकर के उसे एक पड़ाव मिला है। बॉलीवुड के एक्टर सब कुछ मुंबई से कमाते हैं और वो किसी घटना की वजह से मुंबई छोड़ जाएं तो ये बड़ी बात है। कंगना रनौत मुंबई छोड़कर अपने गृह राज्य Himachal Pradesh निकल गई हैं उद्धव ठाकरे सरकार से हुई टसल के बाद, और उन्होंने ये फिर से दोहराया जाते जाते कि maharashtra जो है वो पीओके बन गया है। उन्होंने ट्वीट किया कि मैंने मूवी माफिया सुशांत सिंह राजपूत के हत्यारों और ड्रग रैकेट का पर्दाफाश किया, जो कि आदित्य ठाकरे के करीबी लोग हैं, इसीलिए maharashtra के मुख्यमंत्री मुझे ठिकाने लगाना चाहते हैं। चलो देखते हैं कि कौन किसे ठिकाने लगाता है। ये उनका ट्वीट है। कंगना का मुंबई छोड़कर Himachal Pradesh जाना, इसकी टाइमिंग और उसके पहले के बयान इशारा देते हैं कि राजनीति से कंगना को परहेज नहीं है। क्या वे भाजपा में जा सकती हैं? पता नहीं, लेकिन इस पर चर्चा होने के पर्याप्त आधार तो मौजूद हैं। मैंने हिमाचल दस्तक अखबार के एडिटर हेमंत जी से बात की। हेमंत धर्मशाला में रहते हैं, Himachal Pradesh में अरसे से पत्रकारिता कर रहे हैं। हेमंत जी, शुक्रिया आपने समय दिया।
शुक्रिया।
ये बताएं कि कंगना को लेकर के Himachal Pradesh में क्या कोई पॉलिटिकल सेंटीमेंट है, नज़र आता है?
जैसे कि शुरुआत से जो ये केस हुआ, सुशांत सिंह की जो आ, मौत का मामला हुआ, अब सुसाइड सुसाइड है या मर्डर है और चीजें हैं, वहीं पे जब ये सीबीआई को केस देने का या maharashtra सरकार का यह था कि हम ही देखेंगे, जो भी आपस में टसल एक चली हुई थी उस तरह से, तो वहीं पे ही एक मैसेज इस तरह का आगे हो गया कि शिवसेना या जो सरकार है वहां पे, शिवसेना कांग्रेस की सरकार, वो इस तरह से सोच रही है, कोई दूसरा पक्ष उसमें उनकी मौत को लेकर कुछ और तरह की बात कर रहा है देश में। तो ये बात तो वहां से शुरू हुई है, उसमें फिर कंगना कूद गए थे। तो नेचुरली वो एक एंटी शिवसेना, एंटी maharashtra सरकार, एक पर्टिकुलर पार्टी वैसी बातें कर रही थी, तो उसमें कंगना भी फिर वो उसी एक विचार को और उसी बात को लेके आगे उसमें ऐड कर रहे थे अपना विचार। तो नेचुरली फिर वो वैसी वैसी चीजें हो ही जानी थी आगे को। फिर वो हो गया कि नहीं, अब कंगना ने इस तरह से बोला जो हमें ठीक लगती है बात, या हमारे जो पार्टी लाइन पे भी फिट बैठ रही है बात, तो फिर कंगना हमारी हो गई, या या हम कंगना के सपोर्ट में हो गए। तो ऐसा ऐसा कोई भी घटना, कोई भी बयान इस तरह के जो कुछ सेलिब्रिटी या कुछ इस तरह के लोग देते हैं या इनके साथ कोई घटना घटित होती है, हम उसके सियासी अर्थ ढूंढ लेते हैं, कभी होते भी कभी नहीं भी होते हैं। ये मामला जो अभी जो भी है वाद विवाद और जो भी घटनाक्रम हुआ है, कहीं ना कहीं ये सियासी रंग में तो रंग गया है। और चूंकि कंगना Himachal Pradesh से हैं और अभी हिमाचल वापस लौटने की बात भी उसकी आ गई है कि वो हिमाचल आ रही हैं, तो इसमें यहाँ पे सियासी अंदर खाते तो हलचल है, चर्चाएं हैं। अब वो किस तरह से आगे कहीं पे धरातल पे उतरती है चर्चाएं और कोई एक पॉलिटिकल आकार ले पाती है, अभी ये तो मतलब ये बड़ा जल्दी होगा इसके बारे में कहना, पर हाँ ये जरूर है कि उनको लेके एक पर्टिकुलर पार्टी में तमाम तरह की अटकलें, जिसमें सियासी की वो यहाँ से भी इलेक्शन लड़ लें, वहां से भी लड़ सकते हैं, ये हो सकता है, तो वो गपबाजी का दौर तो पिछले सात आठ दिन से लगातार चला हुआ है।
देखिए, मैं हेमंत जी, कंगना रनौत के कुछ बयानों की भाषा आपको बताता हूँ, उसके कुछ कीवर्ड्स बताता हूँ। उसमें पीओके है, उसमें पाकिस्तान है, उसमें कश्मीरी पंडित है, उसमें बाबर है, उसमें सोनिया गांधी पर सीधे हमले हैं जो किए गए। ये जो शब्द हैं, ये जो ज़ुबान है, ये भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के करीब करीब की भाषा है। उनकी ओर से ऐसे बयान आए हैं कि लगता है कि वो आतुर हैं बीजेपी के एजेंडा को अपनाने के लिए, लेकिन बीजेपी की ओर से कोई संकेत मिल रहे हैं स्टेट लीडरशिप की ओर से, खासतौर से Himachal Pradesh में?
Himachal Pradesh में तो इस तरह के संकेत अभी बहुत ज्यादा नहीं है। हाँ, इसको हम कोरिलेट ऐसे जरूर कर सकते हैं कि एक केंद्र सरकार ने, जो बीजेपी की केंद्र सरकार है, उन्होंने सुरक्षा दे दी, वाई जो श्रेणी की सुरक्षा कंगना रनौत को दे दी, और जिस दिन ये हुआ तो उससे लगे हाथ Himachal Pradesh सरकार ने भी कहा कि हम भी कंगना रनौत को सुरक्षा दे रहे हैं क्योंकि कंगना रनौत यहाँ की बेटी है। दूसरी चीज ये इसमें हुई है कि यहाँ पे कंगना रनौत के पक्ष में कई संगठन मुखर है, लेकिन बीजेपी बहुत ज्यादा फ्रंट पे है आगे कंगना को लेके, खासतौर पे उनका महिला मोर्चा, उनके कई तमाम बड़े लीडर, उनकी रोज की बयानबाजियां हैं कि हिमाचल की बेटी के साथ इस तरह का वहां पे ये हुआ है, वो हुआ, वो हुआ है। और आ, मैं कहूँ आपको कि यहाँ तक बात हो गई कि बीजेपी महिला मोर्चा ने शिमला में ये भी कह दिया कि हम प्रियंका गांधी के मकान को तोड़ने का कुछ प्लान बनाएंगे। शिमला में ही, शिमला शहर से थोड़ा आगे प्रियंका गांधी का मकान है। हालांकि चीफ मिनिस्टर हमारे यहाँ पे जयराम ठाकुर, जिन्होंने इसको मतलब बड़ा सीरियसली नहीं लिया और उसका ये भी कहा कि कुछ तुलना करना प्रियंका गांधी के मकान से कुछ ठीक नहीं है। तो कहीं ना कहीं वो जो आप कह रहे हैं कि सियासत का एंट्री करना चाहती है या वो पार्टी इनको लेना चाहती है या वो आ, अलग चीजें हैं, पर कुछ चीजें जुड़ती और एक जैसी एक लाइन पे चलती हुई दिख जरूर रही है।
हेमंत जी, Himachal Pradesh की राजनीति के लिहाज से थोड़ा सा बताइए कि बीजेपी के भीतर Himachal Pradesh में इस वक्त लीडरशिप की स्थिति क्या है? कि अनुराग ठाकुर सेंटर में आ गए हैं या जेपी नड्डा सेंटर में आ गए हैं, जयराम ठाकुर अपना Himachal Pradesh देख रहे हैं। अगर भविष्य की बात करें कि कंगना भारतीय जनता पार्टी में Himachal Pradesh में शामिल होती हैं और वहाँ वो अपनी राजनीति देखती हैं, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन की बात कर रहे हैं, तो सिचुएशन क्या हो सकती है? अगर कंगना के पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं तो सिर्फ विधायक बनने के लिए तो नहीं होंगे।
बीजेपी में कोई ऐसा डिसीजन नहीं होता कि कोई एक नेता कुछ बोल देंगे तो उस तरह से हो जाएगी यहाँ पर हिमाचल के हिसाब से, मैं राष्ट्रीय उसकी बात अलग कर रहा हूँ। लेकिन कंगना रनौत के मामले में जहां तक अगर कल को कोई ऐसी, अगेन मैं कह रहा हूं कि हाइपोथेटिकल बात हम इसमें कर रहे हैं, ऐसा होगा भी तो उसमें हिमाचल का रोल नहीं होगा, फिर केंद्र से सीधा कोई आदेश या निर्देश आएंगे ऐसे पार्टी को कि ये करना है, अगर उसको उनको लेके कोई Himachal Pradesh में कोई सियासी बात करनी होगी तो।
ये थे हिमाचल दस्तक अखबार के एडिटर हेमंत। और आगे बढ़ें उसके पहले आप अपनी टेलीग्राम एप्लीकेशन खोलिए और वहाँ Aaj Tak Radio सर्च कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। उससे होगा ये कि आपको एक जगह पर हमारे सारे पॉडकास्ट मिल जाएंगे। टेलीग्राम एप्लीकेशन नहीं है तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर वो भी नहीं करते हैं, आप बिल्कुल ऑडियो लिसनर हैं, Google podcast, Apple podcast, Spotify, Jio Saavn, Castbox, इस तरह के ऑडियो प्लेटफॉर्म पर आप सुनते हैं तो ऐसे हर प्लेटफॉर्म पर भी हम मौजूद हैं। आप वहाँ पर भी Aaj Tak Radio के तमाम पॉडकास्ट को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगली खबर सब्जियों से जुड़ी। तीन सब्जियां जो बिल्कुल बेसिक नीड की हैं, आलू, टमाटर और प्याज, इन तीनों के दाम उछाल पर हैं, करीब 30 से 50 फीसदी ज़्यादा हैं।
खुदरा महंगाई दर इस वक्त सात परसेंट के करीब है और कई अनुमानों में ये कहा गया है कि दिसंबर तक कमोबेश महंगाई दर ऐसी ही रहने वाली है, नीचे नहीं आएगी। तो वो फैक्टर भी है। कोलकाता में सब्जियों के दाम बीते नौ दिनों में करीब दो गुने हो गए हैं। वहाँ टमाटर 120 से 130 रुपये किलो हो गया। तो दिल्ली में फिर भी इतनी बुरी स्थिति नहीं है, लेकिन 30 से 50 प्रतिशत का इजाफा तो है ही, वो भी कम नहीं होता। अब इसकी वजह क्या है? मैंने बात की Aaj Tak Radio संवाददाता कुमार कुणाल से, जो दिल्ली की आज़ादपुर मंडी से लौटे हैं।
देखिए, दिल्ली की सबसे जो बड़ी मंडी है वो है आजादपुर मंडी, जहां पर सबसे ज्यादा आवक भी होती है और वहां पर थोक अगर हम बाजार कहें तो उसके हिसाब से सबसे बड़ी मंडी है दिल्ली की आजादपुर मंडी। वहां हम गए और वहां पर कई सारे जो ट्रेडर्स हैं, खासतौर पर जो थोक विक्रेता है, उनसे बात हुई कि क्यों आखिरकार सब्जियों की कीमत बढ़ी है, जिसमें आलू, प्याज और टमाटर खासतौर पर ये तीन जो सब्जियां हैं जो हर रोज किचन में आपके काम आती हैं, उनकी दामों में काफी बढ़ोतरी हुई है। तो इसको लेकर के सबसे ज्यादा हमारी बात हुई तो उसमें अलग-अलग सब्जियों की कीमतों के बारे में उनका उनकी राय अलग-अलग थी कि आखिरकार क्यों बढ़ी है कीमतें। जहां तक आलू की बात अगर हम कहें तो उसको लेकर के जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो ये है कि चालीस रुपए तक पहुंच गया है कम से कम खुदरा बाजार में, और पचास रुपए भी अच्छे आलू की कीमतें हैं। तो उसमें दिक्कत ये आ रही है कि इस बार चूंकि मानसून बहुत देर तक रहा है, आमतौर पर अगस्त के पहले हाफ में मानसून की बारिश कम हो जाती है, लेकिन इस बार दूसरे पखवाड़े में भी मानसून की बारिश जारी रही है। इसकी वजह से जो मुश्किल है कि फसल लेट आएगी और इस देरी की वजह से जो ट्रेडर हैं, जो कारोबारी हैं, वो धीरे-धीरे फसल निकाल रहे हैं। तो ये आलू की बात है। प्याज को लेकर के भी यही बात है कि जो दक्षिण के राज्य हैं या maharashtra है, वहां पर बारिश हुई है तो जो फसल है उसको अभी जो खेत में है उसको निकालने में अभी वक्त लगेगा और इसी वजह से वहां पर दाम बढ़ रहा है। और टमाटर की बात करें तो टमाटर आमतौर पर बरसात में महंगा वैसे भी हो जाता है क्योंकि उसकी जो उसके जो पौधे होते हैं वो जमीन से सटे हुए होते हैं और जैसे ही पानी भरता है बरसात के समय में तो पौधे खराब हो जाते हैं। इस वजह से तमाम जगहों पर टमाटर की कीमत भी बढ़ रही है।
कुणाल, मानसून लंबा खिंच गया, ठीक बात है, इसका असर है और टमाटर इस मौसम में अक्सर महंगा भी हो जाता है। लेकिन जिन व्यापारियों से आपकी बात हुई, क्या कोविड नाइन्टीन की वजह से जो सप्लाई चेन बाधित हुई है, क्या उसका जिक्र किसी ने किया? जो इन्फ्लेशन रेट बढ़ा है, क्या उसका भी थोड़ा बहुत असर है इसमें?
देखिए, कोविड 19 की वजह से सप्लाई चेन बाधित हुआ है, इसमें दो राय नहीं है और यही बात कारोबारी भी कहते हैं कि उनका सप्लाई चेन प्रभावित हुआ है। लेकिन अब जाकर के जबकि अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई है, तब से सप्लाई चेन में उस तरीके की दिक्कत नहीं है। इस बार एक बहुत रोचक बात हमें बाजार में जाकर सुनने को मिली, वो था कि मानसून के अलावा अगर कीमत बढ़ी है तो उसके पीछे एक रीजन है जो कि बिल्कुल मौसम के हिसाब से, मौसम से जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि वो हमारे त्योहारों से जुड़ा हुआ है। आपको जैसे पता होगा कि अभी चल रहा है श्राद्ध का महीना, श्राद्ध यानी 2-3 दिन और श्राद्ध चलेंगे। आमतौर पर श्राद्ध के ठीक बाद नवरात्र शुरू हो जाते हैं, लेकिन इस बार ऐसा है नहीं। इस बार क्या है कि बीच में एक महीना मले मास का आएगा, यानी नवरात्र अगले महीने से एक महीने बाद शुरू होंगे। आमतौर पर क्या होता था कि प्याज लोग श्राद्धों में नहीं खाते थे और उसके बाद नवरात्र में भी प्याज नहीं खाया जाता था, तो सप्लाई और डिमांड का जो अंतर था वो कम होता था। लेकिन इस बार तुरंत श्राद्ध के मलेमास एक महीने का चलेगा जिसमें लोग प्याज खा सकेंगे और इस वजह से भी प्याज की कीमतों में उछाल है। और दूसरी बड़ी वजह है कि इस बार चूंकि एक महीने बाद नवरात्र आएगा और आमतौर पर हिंदुस्तान में क्या होता है कि जो बुआई होती है या कटाई होती है वो सीधे-सीधे त्योहारों से जुड़ा हुआ होता है। तो जैसे आलू की बुआई नवरात्रों के आसपास शुरू होती है, इस बार अक्टूबर में नवरात्र आएंगे, तो यानी देर से बुआई होगी, यानी फसल भी देर से आएगी। इसीलिए कारोबारी समझ रहे हैं कि स्टॉक करना जरूरी है, स्टॉक करके रख रहे हैं, चाहे वो प्याज हो, आलू हो, इस तरीके की चीजें, और इसी वजह से कीमतें भी ऊपर जा रही हैं, कीमतों में भी उछाल देखा जा रहा है।
ठीक है, कब तक ये स्थिति रह सकती है? मतलब आगे व्यापारी क्या उम्मीद लगाए हुए हैं, जैसे हालात हैं सारे ही तरीके के, मौसमी भी, आर्थिक भी, और जो दूसरी चिंताएं इस बीच हैं, सबको ध्यान में रखते हुए।
देखिए, हमारी जो बात हुई कारोबारियों से, उनका ये कहना है कि इस बार सरकार ने थोड़ी पहल की थी। पिछली बार नवंबर के महीने में काफी प्याज के दाम बढ़ गए थे, इसलिए 1 लाख मीट्रिक टन के आसपास सरकार ने इस वक्त प्याज को स्टॉक करके रखा हुआ है और जो नेफेड जैसे संस्थान है उनके जरिए प्याजों की बिक्री भी की जा रही है अलग-अलग राज्यों को। तो अगर इतना प्याज है सरकार के पास और धीरे-धीरे बिक्री की जाएगी, राज्य सरकारों को दिया जाएगा, तो दाम कम आने चाहिए। दूसरी जो बात है, जो कहना है कारोबारियों का, वो ये कि कुछ दिन पहले, 2 या 3 दिन पहले एक हाई लेवल मीटिंग भी सरकार ने बुलाई थी, उसमें आयात को अनुमति दे दिए जाने का प्रस्ताव रखा गया था, जो पिछली बार बाकी देशों से, जैसे पाकिस्तान या बाकी देश होते हैं जहां से प्याज की का आयात किया जाता है, वो नवंबर महीने में शुरू किया गया था। इस बार मुमकिन है कि सितंबर में, यानी 2 महीने पहले ही उसको आयात करके रख लिया जाए। तो ऐसी स्थिति को देखते हुए प्याज की कीमतों पर कंट्रोल होगा, लेकिन आलू की, के जो की जो कीमतें हैं वो लगभग लगभग इसी आसपास में रहेंगी अगले दो तीन महीने तक, चालीस पचास रुपए के आसपास। और नवरात्रों में चूंकि आलू की खपत ज्यादा होती है, लोग व्रतों में इस्तेमाल करते करते हैं, तो उस समय हो सकता है कि कीमतें बढ़ भी जाएं। तो सब कुछ मौसम पर भी डिपेंड करता है, निर्भर करता है, और साथ ही साथ आ, सरकार का क्या कुछ रोल रहेगा उस पर भी बहुत कुछ निर्भर करेगा।
ये थे Aaj Tak Radio संवाददाता कुमार कुणाल। चलते चलते हेडलाइंस एक बार फिर।
देश में कोरोना की स्थिति को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज लोकसभा में जानकारी दी। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि भारत में कोरोना के संक्रमण की दर अन्य देशों के मुकाबले कम है। कोरोना काल में संसद का मॉनसून सत्र आज से शुरू हुआ। अब तक देश के 24 सांसदों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। इसमें राज्यसभा के छह सांसद शामिल हैं। भारत में पिछले 24 घंटों में चौरानवे हजार से ज्यादा नए केसेस सामने आए। पिछले 24 घंटों में भारत में 1000 से ज्यादा लोगों ने जान दे दी है। मोदी सरकार ने संसद को जानकारी दी है कि पिछले तीन साल में भारत में चीन का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश लगातार घटा है। सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक साल 2017-18 में भारत में करीब 35 करोड़ डॉलर का चीनी एफडीआई 2019-20 में घटकर 16.7 करोड़ डॉलर का रह गया। कोरोना संकट के बीच शुरू हुए मॉनसून सत्र के पहले ही दिन एनडीए राज्यसभा में अपनी ताकत दिखाने में कामयाब रही। जनता दल यूनाइटेड के नेता हरिवंश सिंह फिर से राज्यसभा के उपसभापति चुन लिए गए हैं। चीन की एक टेक कंपनी द्वारा दुनिया भर के लोगों का डेटा जुटाने का मामला सामने आया है। जेंजुआ डेटा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दुनिया भर के देशों से मिलिट्री और खुफिया जानकारी जुटा रही थी। इसमें भारत के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति समेत कई दिग्गजों का डेटा शामिल है। बीते महीने अगस्त में थोक महंगाई दर बढ़कर शून्य दशमलव एक छह फीसदी हो गई है। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार थोक मूल्य सूचकांक आधारित महंगाई दर शून्य दशमलव एक छह फीसदी दर्ज की गई है, जो कि इससे पूर्व महीने में शून्य के नीचे थी। दिल्ली विधानसभा सत्र में सदन की कार्यवाही के दौरान रिठाला से आप विधायक महेंद्र गोयल ने अचानक स्पीकर को अपना इस्तीफा देने की पेशकश की। महेंद्र गोयल ने सदन को बताया कि उनके खिलाफ मास्क नहीं लगाने की वजह से एफआईआर हुई है।
Aaj Tak Radio पर दिन भर में आज इतना ही। साउंड मिक्सिंग थी कपिल देव सिंह की और ईमेल जो आज ले रहे हैं हमारे लिसनर्स में से वो ईमेल लिखा है स्नेहवीर पुंडीर ने मेरठ उत्तर प्रदेश से। नितिन जी नमस्कार। नितिन को संबोधित करते हुए उन्होंने लिखा है, नितिन जी नमस्कार, चीनी हमला और भारतीय वामपंथ पर आपका ऐतिहासिक चर्चा वाला एपिसोड कमाल का रहा। हमें भी पहली बार मालूम हुआ कि ये नारा चीन का चेयरमैन हमारा चेयरमैन, ये नारा उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के समय नहीं बल्कि चारू मजूमदार द्वारा बाद में दिया गया और ख़ुद माओ द्वारा जिसे नकार दिया गया था।
ऐसे ऐतिहासिक घटनाओं पर आपके एपिसोड की प्रतीक्षा रहेगी। ये प्रतीक्षा हमें भी रहती है नितिन जी की ओर से, स्नेहवीर जी। पर नितिन जी के पास बहुत काम रहता है, समय नहीं निकाल पाते हैं। मैं उनके पीछे पड़ा रहता हूँ कि इतिहास पे आप पॉडकास्ट करते रहिए, और जब भी उन्होंने किया है अच्छा फीडबैक मिला है। तो शुक्रिया आपका स्नेहवीर पुंडीर कि आपने चिट्ठी लिखी, और अब आपने चिट्ठी लिख दी है तो आप देखिए कैसे नितिन जी झड़ी लगा देते हैं ऐसे पॉडकास्ट की। देखो फ़ोन भी आ गया मेरे पास नितिन का। चलिए मैं चलता हूँ, कल फिर मिलते हैं। कुलदीप मिश्र मेरा नाम है।